जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. और आज बात भारत को मिले एक और गौरव की। अगर आपसे पूछा जाए कि क्या आपने कभी सेवन वंडर्स या सात अजूबों का नाम सुना है, तो आपका जवाब होगा हाँ।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
और अगर आपसे पूछा जाए कि क्या उसमें भारत की कोई इमारत है, तो आपका जवाब होगा ताजमहल। पर अगर आपसे पूछा जाए कि क्या आपने कभी एट वंडर्स का नाम सुना है, तो आपका जवाब होगा नहीं, और शायद उसका नाम तो आपको बिल्कुल भी पता ना हो। अभी तक अजूबे सात थे और उसमें एक था भारत का ताजमहल। पर आपको बता दें कि दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति का गौरव प्राप्त होने के बाद अब स्टैचू ऑफ़ यूनिटी को एक गौरव और प्राप्त हो गया है। दुनिया की सबसे बड़ी एक सौ बयासी मीटर ऊंची इस प्रतिमा को यूरेशिया के आठ देशों के अंतर्राष्ट्रीय संगठन शंघाई सहयोग संगठन ने एससीओ के आठ अजूबों में शामिल कर लिया है। एससीओ में आठ सदस्य देशों में भारत, पाकिस्तान, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, रूस और उज्बेकिस्तान शामिल है। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार एससीओ के महासचिव व्लादिमीर नोरोव ने विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात की है। विदेश मंत्री ने नोरोव से मुलाकात के बाद ट्वीट किया है कि एससीओ के अन्य सदस्य देशों में पर्यटन के बढ़ावे के प्रयासों की सराहना करता हूं। उन्होंने कहा कि एससीओ के आठ अजूबों में स्टैचू ऑफ़ यूनिटी का शामिल होना एक प्रेरणा के रूप में देखा जाएगा। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 31 अक्टूबर 2018 को दुनिया के सबसे ऊंचे स्टैचू स्टैचू ऑफ़ यूनिटी का उद्घाटन किया गया था और अब यह दुनिया का सबसे महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल बन चुका है। स्टैचू ऑफ़ यूनिटी ने पर्यटकों की संख्या की तुलना में स्टैचू ऑफ़ लिबर्टी को भी पछाड़ दिया है। विश्व के प्रतिष्ठित टाइम मैगजीन ने स्टैचू ऑफ़ यूनिटी के 100 श्रेष्ठ देखने लायक स्थानों में शामिल कर गुजरात का गौरव बढ़ाया है। टाइम मैगजीन की वर्ष 2019 की सूची में विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ़ यूनिटी को अग्रिम स्थान दिया है। निर्माण होने के कुछ समय बाद ही स्टैचू ऑफ़ यूनिटी विश्व भर के पर्यटकों के लिए घूमने फिरने के लिए श्रेष्ठ विकल्प बन गया है।